एक बार पुना से आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत करते हैं आज के इस विडियो में हम लोग जो है सुझी के में पढ़ने वाले हैं सुरी के बारे में कुछ इंपोर्टेंट जानधारी हम लेने वाले हैं और यहां से संद से रिलेटर क्या-क्या प्रशन बन सकते हैं जि और यह होता है संद तो पहला की उजर हो गया स्वार्ट मंडल का पर्धान कौन हो जाएगा हेट कौन हो जाएगा यह संद इसके बाद में दूशरा बनता है कि जो सुली हैं सुली का जो जो सुली अपने अक्ष पर घुमती है यह किस दिशा से लेकर कि किस दिशा की ओर और्म खुमती है है आपने अक्ष पे जू लिली है यह वर चुन दसा की और को सब्सक्लिन तास के हुआ इसके बाद में हिलियम है यह एप्रोक्स मानें तो यह 26.5 परसेंट है और जो अधर गैसेज है इसकी मात्रा है 2.5 परसेंट और गेस पूर जो यह सन है न सन का जो एक दम जो इसका केंदर का जो भाग है उसको हम लोग बोलते हैं प्रोड और प्रोड का जो टेंपरेचर होता है वोता है 1.5 इंटू 10 to the power 7 degrees Celsius इतना होता है इसका क्रोड का टेंपरेचर अगर सन के बाहरी जो सता है इसका टेंपरेचर की बात करें तो यह होता है 6000 डिग्री Celsius 6000 डिग्री चल्सियस होता है सुर्ज गरहन के समय हम लोग को जो सन है सन का जो भाग हमको दिखता है उसको क्या बोलते हैं सूरे क्रेट और इंगलीस में इसी पर हम लोग बोलते हैं को रोना नेक्स्ट है अगला जो है यह है आपका को रोना जो है यह जो है सो एक स्रेज उ बूत्रपन करता है नेक्स्ट है जो सन के एज लुब भाग है पांच बिलियन वर्स के पรकाश पीठिवी तक आने में जो एक्टॉल टायम लगता है वह होता है एक मीनाट शीक्स होता है इसको इतना समय लगता है और कुछ प्रस्ट है जैसे कि सुच का व्यास, इसका व्यास है लगभग जो है 13 12,000 यानि कि लगभग 14-14 लग किलोमेटर इसका जो है सव व्यास है जो कि पित्विक व्यास का व्यास का लगभग 110 दस गुना है तो यह कुछ प्रसंथा सन से रिलेटेड़ आपको यह वीडियो पसंद आया होगा वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए और चैनल पर सब्सक्राइब और सही करने चेगा थैंक यू जैहें जैवाद